ओम साई राम। साई संगम सिक्स यानी साई संगम छठवा जो अमेरिका में संपन्न हो गया और उस सिलसिले में मैं अमेरिका में होने की वजह से दो हफ्ते हम sai leela समस्त साई भक्तों को प्रस्तुत नहीं कर पाए, उसीलिए पहले क्षमा प्रार्थी है। इसीलिए कि बहुत सारे लोगों ने फ़ोन कर कर बोला, काका आपकी तबीयत ठीक है ना, क्या हुआ, गुरुवार की लीला आई नहीं। तो अभी हम नए सिरे से फिर से आपके सामने प्रस्तुत हो रहे हैं। ये जो sai leela हम अभी आपको बताने वाले हैं, ये 1948 के sai leela magazine में छपकर आई थी। जी एल तलवड़ेकर, जी एल तलवड़ेकर ये उस वक्त के sai leela के संपादक गवानकर साहब थे, उनको लिखते हैं कि मेरी अनुभूति बाबा के बारे में है। अब ये जो लीला है, ये लीला अब तक के लीला हमने जो प्रस्तुत आपके सामने की, वो बाबा के देहधारी होते हुए की थी। बाबा सगुण साकार रूपों में थे तब थी। अब सगुण साकार रूप और निर्गुण निराकार में बाबा जब चले गए तो निर्गुण निराकार स्वरूप की भी लीला है, बाबा आज तक हमको उसकी अनुभूति देते हैं। ये दर्शाने वाली ये लीला है। ये तलवड़ेकर साहब जो थे ये लिखते हैं, इनकी ये अनुभूति 1941-42 की है। उनके एक दोस्त थे समेड़ साहब कर कर, उनका नाम था आर्यन समेड़, ये बंबई के रहने वाले थे। तो ये साई भक्त थे और इनके संपर्क में ये तलवड़ेकर साहब आ गए और उनसे पता उनके बारे में, साईं बाबा के बारे में ज़्यादा जानकारी उनको देते रहे समेड़ साहब। उसके बाद उन्होंने बहुत सारा लिटरेचर पढ़ा बाबा के बारे में, इंग्लिश बुक्स भी पढ़े उसके ऊपर, और धीरे-धीरे बाबा के प्रति उनका लगाव बढ़ गया और बाबा की अनुभूतियां उनको आने लगी। इसमें एक कॉमन सूत्र है, जब आप बाबा के हो ना और बाबा के भक्ति में हो तो बाबा धीरे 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 अनुभूति द्वारा आपको और अपने नजदीक आपको बुलाते हैं। 1942 में ये अपनी आप बीती बताते हैं। उनका लड़का, उसका नाम मधुकर था।
वो जन्म होते ही अपने जो गायनाकोलॉजिस्ट है, प्रसूति शास्त्रज्ञ, प्रसूति के तज्ञ डॉक्टर, उन्होंने देखा कि इसके नाभि स्थल पर बाजू में एक बहुत एक ऐसी एक फोड़ा सा आ गया है, छोटा सा एक पार्ट, एक्स्ट्रा पार्ट उस पर आया है। तो उन्होंने पहले ही बताया कि देखिए बच्चा छोटा है, लेकिन इसका इलाज करना बहुत ज़रूरी है, ये निकाल के रखना पड़ेगा क्योंकि एक्स्ट्रा पार्ट है नाभि स्थल के ऊपर, एक स्किन ट्यूब टाइप था वो। बोले इसका operation करके निकालना पड़ेगा और ये जब तक ये बच्चा छोटा है तब तक ही निकालना करना पड़ेगा, बोले तलवड़ेकर साहब, नहीं तो ये आगे चलकर जैसे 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 इसकी उम्र बढ़ेगी तो इसमें इसको ज़्यादा तकलीफ होना चालू हो जाएगी। अब चूंकि बच्चा छोटा था, इनका भी मन नहीं करता था, तो इन्होंने थोड़ा सा टाल दिया उसको कि बोले थोड़ा बड़ा होने दो, बाद में देखते हैं। जैसे जैसे उसकी उम्र बढ़ती गई ये फोड़ा भी बढ़ता गया और उसमें से अजीब तरह का स्राव, अजीब तरह का एक लिक्विड बहने लगा और उसका तकलीफ, वो बच्चे बच्चे को बार बार बुखार आना, बार बार बीमार पड़ना, ये बातें चालू हो गई। अब क्या करें इसको? तो उन्होंने एक दो डॉक्टर को बताया, तो बोले इसको आठ नौ दिन hospital में रहना पड़ेगा, ये में सिवाय operation का इसका कोई इलाज नहीं है, आपको अंदर से ही वो काट छाट करना ही पड़ेगा, उनको operation सीजरिंग वगैरह तो करना ही पड़ेगा उसका। तो इनका दिल नहीं करता था, तो इन्होंने बाबा को प्रार्थना की, बाबा बच्चा है आप संभाल लो, और मेरी इकोनॉमिक कंडीशन, मेरी आर्थिक स्थिति संपन्न तो है नहीं कि यहाँ उसको बड़े बड़े hospital में कहीं जाके उसका इलाज कराऊं या operation कराऊं उसका। खैर उस वक्त के जाने माने जो आजू बाजू वाले जो hospital थे operation करने वाले, उनसे उन्होंने कांटेक्ट करना चालू कर दिया, क्योंकि दिन ब दिन बच्चे की प्रकृति थोड़ी, उसकी स्वास्थ्य गिरते चला गया। तो उन्होंने फैमिली डॉक्टर ने भी बताया कि इसका जल्दी से जल्दी operation करना चाहिए, आप जल्दी करो, नहीं तो आगे चलकर ये बीमारी और बढ़ते जाएगी। अब क्योंकि आर्थिक थोड़ी विवंचना में थी, चिंतित अवस्था में थे, तो डॉक्टर कांति सेठ जो एफ आर सी एस थे, एफ आर सी एस जो fellow of royal college of surgery, उनके वो मेंबर थे, तो इनके पास चले गए, बोले भाई मेरे पास इतना पैसा तो है नहीं, अब मुझे और operation करना है तो क्या करेंगे? तो बोले मैं कम से कम इसमें operation करवाऊंगा, हाँ आठ दिन उसको भर्ती तो ज़रूर करना पड़ेगा, आठ दस दिन का वो hospital का खर्चा भरना पड़ेगा, बस मेरी फीस बहुत कम लेता हूँ मैं, अब मैं operation करवाता हूँ। तो कितना फीस? बोलिए बीस रुपये। <laughs> अब उस वक्त के बीस बीस रुपये बहुत बड़े होते हैं भाई, नाइनटीन फोर्टी टू के, फोर्टी टू को जन्म है उसका, तो फोर्टी फोर फोर्टी फाइव में हो गया होगा ये। तो ये तैयार हो गए, बच्चे को एडमिट किया और बाबा का ग्रंथ पढ़ने लगे। बाद में वो बोले एक काम करता हूँ, अभी मुझे hospital में ये ग्रंथ और ये सब साथ में ले जाऊँगा, लेकिन ये ग्रंथ चूँकि थोड़ा भारी है, लेके जाने में पढ़ने में असुविधा होगी, तो उन्होंने एक sai leela का अंक लिया, क्योंकि तब तक ये sai leela magazine के और साईं बाबा संस्थान के सदस्य बन चुके थे, भक्त सदस्य। तो इनको हमेशा संस्थान की तरफ से उदी और प्रसाद का पैकेट आता था, तो वो उसके साथ में वो बच्चे को उदी लगाते थे पानी में घुलकर। अब वो ऐसे पिलाते पिलाते वो उसको स्टेबल रहती थी उसकी प्रकृति, सस्टेनेबिलिटी लेवल पर आया था वो। तो जब तय हो गया, ये सवेरे से अपना साईं बाबा का जो फोटो जिसके ऊपर है, ऐसा sai leela का एक अंक, अंक लिया और साथ में बच्चों को एडमिट किया। दिल में घबराहट तो थी, बाबा का प्रार्थना करते रहे, sai leela पढ़ते रहे। अब पता चला कि उस दिन जो दस बजे operation के लिए आने वाले थे डॉक्टर कांति सेठ, वो दोपहर को दो बजे के बाद आए। अब इनको चिंता होने लगी, क्या होगा, अब operation को तो लेके जाना है। इतने में कांति सेठ आए, बोले एक काम करता हूँ, मेरे दिमाग में कुछ आया है, बिना operation के इसका ये अगर ये मैं निकाल सकता हूँ तो मैं कोशिश कर रहा हूँ, नहीं है तो फिर operation तो करना ही है। सी आम आदमी को मेडिकल की तो मालूमात इतनी रहती नहीं है। operation theatre में ले, लिया गया, सब अंदर ये बाहर पाठ पढ़ते रहे, अपने sai leela की जितनी भी लिटरेचर उनके हाथ में था वो पढ़ते रहे, बाबा का जो तस्वीर है उसको नमस्कार करते रहे। इतने में अंदर से आ, कुछ टाइम बीतने के बाद अंदर से नर्स ने बुला बुलाया, बोले आ जाओ इधर आओ। तो डॉक्टर ने बुलाया, बोले देखा तो बच्चे की रोने की आवाज़ आ रही थी अंदर से। तब तक ये बड़े अस्वस्थ होते थे, अब रो, रोना शांत हो गया था उसका, या और घबरा गए। वो गया तो बच्चा वो भूल की वजह से थोड़ा शांत सोया हुआ था और इनकी तरफ बाद में थोड़ा भूल कम थी, वो अनेस्थीसिया दिया गया था, वो निकल गई थी उसकी, और वो थोड़ा सा हंसने में हंसने मुस्कुराने लगा था। ये जैसे नज़दीक गए, बच्चे को स्वस्थ पाया, बहुत खुश हो गए। धीरे से बोले ऐसा हाथ करो, डॉक्टर ने बोला, सेठ साहब ने, डॉक्टर सेठ हाथ ऊपर किया, उन्होंने वो फोड़ा उनके हाथ में रख दिया, ये लो बोले। <laughs> operation की जरूरत पड़ी नहीं, क्योंकि बाबा ने आश्वस्त किया था सपने में आकर, चिंता मत कर, मैं हूं ना, मैं देखूंगा।
मुझे जो करना है मैं करूँगा। और मज़े की बात ये, वो फोड़े से जो पस भी सब आता था वो सब बंद हो गया। वो थोड़ा सा बैंडेज वगैरह वो क्या ड्रेसिंग ब्रेसिंग करना था वो हो गया। ये सब बाबा की कृपा है और बाबा की वजह से हुआ। अब मज़े की बात देखिए आगे, operation करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो उस वक्त बड़े नीतिमान लोग रहते थे भाई, आज भी है, मैं ऐसा नहीं बोलता हूँ, लेकिन ज़रा थोड़ा कमर्शियलाइजेशन की तरफ हम बढ़ते जा रहे हैं और ये बड़ा बड़ी चिंताजनक बात है ये। तो डॉक्टर कांति सिंह ने बोला भाई मैं operation तो किया नहीं, तो मैं operation की फीस आपसे लूँगा नहीं, लेकिन ये सब ट्रीटमेंट और hospital के एक दस रुपये आपसे लेता हूँ। दस रुपये में वो बीमारी ठीक कराई गई। और जो आठ दस दिन रहना पड़ता था hospital में, वो दूसरे दिन लड़का डिस्चार्ज होके घर में गया। तलवड़ेकर साहब, उनका मानना है कि ये सब मेरे बाबा की कृपा है और बाबा ने ही मेरे लड़की की जान बचाई है और बाबा ने ही मुझे बिल्कुल नॉर्मल नहीं मिनिमम लेवल तक, जो बड़ी एक बड़ा सा बड़ा operation, आज तो चिंता ही नहीं, आज तो दो चार लाख तो शादी हो ही जाती थी, लेकिन उस वक्त दस रुपये में operation हो गया। ऐसे हमारे दयालु कृपालु साईनाथ महाराज, सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय। उदी का जो महत्व है, उदी की जो महत्ता है, वो जताने वाली एक लीला हमने अभी सुनी तलवड़ेकर साहब की, उनकी लड़की के साथ जो हुई, क्योंकि संस्थान के तरफ से उनको जो पैकेट किसे पोस्ट ऑफिस द्वारा जो प्रसाद और उदी का पैकेट आता था, वो उनका संरक्षण कवच बन गया, प्रोटेक्शन, प्रोटेक्टिव शील्ड बन गए उनकी। उदी कुछ भी कर सकती है, उदी एक बाबा की संजीवनी है। ऐसी एक लीला और एक दोस्त बाबा के सच्चे भक्त वो बताते हैं, इनका नाम गोपाल नवसोजी शिरोडकर ऐसा था। हालांकि ये उस वक्त के चौथी फोर्थ स्टैंडर्ड पास, तो इनको कहाँ से ये मिलेगी नौकरी, भले भले लोगों को नौकरी नहीं मिलती थी। अब इनकी इतना ही शिक्षा थी तो उन्होंने बोला भाई अब क्या करें, जो है रोजी रोटी का काम करने के लिए कुछ मोल मजदूरी तो करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन किसी माध्यम से उन्हें उनके जो अंकल थे वो साईं बाबा के भक्त थे और वो उन्होंने बोला तू ये काम कर, साईं बाबा की प्रार्थना कर, साईं बाबा को शरण जा, उनको बोल कि मेरा कुछ रोजी रोटी का कुछ करा दो, उनके नाम का नाम जप कर और देख एक काम कर, कुर्ला में डॉक्टर गवानकर रहते हैं, के भ गवानकर, जाने माने बाबा के भक्त, ये बाबा की गोद में बैठे हुए जब उम्र के छह साल में थे तब। इनकी भी एक, इनके भी बहुत सारे अनुभव है, वो हम अब अगले कुछ एपिसोड में देखेंगे उसको। तो वो गवानकर जी के पास गए। गवानकर जी तब कुर्ला में रहते थे, आज भी उनके जो डिसीडेंट है डॉक्टर साईनाथ गवानकर, वो है वहाँ। बाबा की दी हुई अपना एक जो छोला है कफनी, वो उनके घर में आज भी मौजूद है। उन्होंने बड़े प्रिजर्व करके रखा है उन्होंने बड़ी सुरक्षितता से। तो इनके घर वो गए तो बाबा के प्रति लगाव बढ़ता गया। एक तो अंकल ने बोला था, बाद में उदी साथ में लेते लेके रखते थे और डॉक्टर गवानकर से परिचय बढ़ता गया, वो शिरडी के प्रति मालूम हो गया। तो बोले बाबा मुझे देने के लिए आपके साथ कुछ नहीं है, क्योंकि मैं खुद ही एक निष्कांचन आदमी हूँ, लेकिन मुझे मेरे कुछ नौकरी पाने का सब बंदोबस्त कीजिए। उसी दिन रात को सपने में उनको बाबा गए और बोले, आश्वस्त किया उसको, चिंता नहीं कर। जैसे बाबा की जो उदी गवानकर साहब ने बोला था कि आ तू लेते रहे, लगाते रहे और बाबा पर पूरा विश्वास रख, आठवें दिन में उनको गवर्नमेंट के पोस्ट ऑफिस से सुनहरा मौका चल कर आया। और वो बिल्कुल बाजू में वही थाना के थे ये, तो थाना में वो बाजू में एक पोस्ट ऑफिस में उनको पैकर की नौकरी लगी। वो जो पैकिंग करते, स्टैम्प मारते, सील मारते, नौकरी लगी गवर्नमेंट की। फोर्थ स्टैंडर्ड पास आदमी इमीडिएटली, वो भी सेंट्रल गवर्नमेंट की नौकरी उनको लग गई। और तब से अपना वो बाबा के चरणों में है। उन्होंने ये अनुभव 1948 के sai leela magazine में खुद उन्होंने बयां करके भेजा है डॉक्टर गवानकर साहब को, क्योंकि गवानकर साहब उस वक्त sai leela के संपादक थे, एडिटर थे। ओम साई राम।